Hello friends, welcome to Digital Study YouTube channel. दोस्तों, बीएसएफ में बहुत सारी वैकेंसीज आपके यहाँ पर आउटडेट हो चुकी हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर 15 अप्रैल को एक अधिसूचना जारी कर दी गई है बीएसएफ की तरफ से, जो कि आपका उसमें भर्तियाँ हैं BSF Head Constable के पदों पर। आपके इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इसकी योग्यता, इसमें जो है क्वालिफिकेशन क्या क्या है, Elligibility क्या क्या है और ऑनलाइन फॉर्म इसके कब से स्टार्ट होने वाले हैं, एज आपके लिए इसमें क्या होगा और इसका Syllabus किस प्रकार से होगा, कितने टेस्ट होंगे और लास्ट डेट ऑफ फिजिकल आपका किस प्रकार से होगा। तो उस सभी टॉपिक्स पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी वैकेंसीज आपके लिए यहाँ पर हैं और बहुत सारी डिटेल मैं आपको आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस लाल बटन को दबाकर, और साथ ही में दबाइएगा इस बेल आइकन को, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस की सभी नोटिफिकेशन आपको समय पर प्राप्त होती रहें। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं कौन आपके अधिसूचना पर। फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, यही आप लोगों का हमारे लिए सपोर्ट भी होता है। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं आपका क्या है बीएसएफ का नोटिफिकेशन। तो ये आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, देखिए ये home ministry government of India से यहाँ एक अधिसूचना जारी किया गया है। आप इसमें आपको दिखाता हूँ कि इसका सब्जेक्ट क्या है। देखिए सब्जेक्ट है इसका जो है release to of advertisement for direct and department requirement for the post of HC, यानी कि head constable RO and HC RM। मैं आपको आरओ और एमएम का मतलब समझाऊंगा फ्रेंड, आरओ और आरएम। देखिए आरओ होता है आपका रेडियो ऑपरेटर होता है और आरएम होता है आपका रेडियो मैकेनिक होता है, ठीक है। और आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पर इन बीएसएफ कम्युनिकेशन सेटअप। देखिए टोटल आपका जो है वो बीएसएफ कम्युनिकेशन सेटअप में आपका वैकेंसीज हैं और कितनी वैकेंसीज हैं इसके बारे में यहाँ पर नीचे देखने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले नीचे आ जाते हैं। यहाँ पर जो है कई पॉइंट दो पॉइंट हम यहाँ पर इनको प्रतिलिपि भेज दिया है। तो सबसे पहले बात करेंगे फ्रेंड यहाँ पर हम जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में। देखिए सबसे पहले जो है वो यहाँ पे लिखा हुआ है online application mode will be opened चौदह पाँच दो हज़ार उन्नीस को ओपन हो जाएगा और ये क्लोज होगा आपका बारह छः दो हज़ार उन्नीस को, यानी कि आपका चौदह मई से जो है आपके फॉर्म यहाँ पर स्टार्ट होने वाले हैं, जो कि चलेंगे आपका बारह जून तक, ठीक है। तो बारह जून तक यहाँ पर आपको अप्लाई कर सकते हैं और आपका ये मोड होगा ऑनलाइन मोड होगा। चलिए फ्रेंड, पे स्केल की बात करते हैं। पे स्केल आपका है इसमें आपका पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यासी हज़ार रुपये है और एट सेवेंथ सीपीसी पर है, ठीक है। सबसे जो सातवां वेतन आयोग लगा है, सातवां वेतन कमीशन है, उसके ऊपर आपका ये एक वेतन है, ठीक है। आइए फ्रेंड बात करते हैं वैकेंसीज के बारे में। वैकेंसीज कैटेगरी वाइज किस प्रकार से डिवाइडेड हैं। तो देखिए एच सी यदि आर ओ की बात करें, रेडियो ऑपरेटर की बात करें, तो वो उसमें आपका अनरिजर्व कैटेगरी में जो कि आपका दस परसेंट ई एस एम का कोटा है, उसमें आपका बीस वैकेंसी है और पाँच परसेंट आपका सी ए की वैकेंसी है, ठीक है। बाकी रिमेनिंग कितनी है आपका वन सेवेंटी टू आपका यहाँ पर वैकेंसी है। बात करें ग्रांड टोटल वैकेंसी में आपका, तो ग्रांड टोटल वैकेंसी आपका दो सौ उनहत्तर। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड, यहाँ पर कुल वैकेंसीज का आपका जो है हंड्रेड परसेंट वैकेंसीज का आपको उसमें 25% तो आपका जो उन लोगों का होगा जो लोग आपका पहले से ही जो है इनके रिलेटिव जो है वो बीएसएफ में ज्वाइन है, ठीक है। और बाकी आपका 75% वो लोग होंगे जो सीधा सीधा जनरल कोटा से बिलोंग करते हैं, मतलब कोटा जिनका बीएसएफ में नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पर कैटेगरी की बात नहीं कर रहा हूँ दोस्तों। चल नीचे देखते हैं ईडब्ल्यूएस। देखिए इकोनॉमिकल विटनेस सेक्शन आपका वो है जिन लोगों को 10% आरक्षण प्राप्त है जनरल कैटेगरी में, और उसमें आपका केवल यहाँ पर दो वैकेंसीज को रखा गया है, ठीक है। जी हाँ, बहुत कम दो वैकेंसी यहाँ पर दो वैकेंसीज को रखा गया है। एससी, ओबीसी और उसमें कोई भी वैकेंसी आपका नहीं है इसमें रेडियो ऑपरेटर में, ठीक है। रेडियो मैकेनिक की बात करें तो छब्बीस वैकेंसी आपका जनरल में, ठीक है। रिमेनिंग वैकेंसी आपका दो सौ तेईस है। और टोटल बात करें फ्रेंड यहाँ पर तो टोटल वैकेंसी आप इस प्रकार से यहाँ पर देख सकते हैं। तो उसमें से काफ़ी वैकेंसी जो है यहाँ पर आपको हैं, ठीक है। तो आपके लिए यहाँ पर एक गोल्डन चांस यहाँ पर हो सकता है। चलिए दोस्तों आगे बात करते हैं आपका इसमें से, हाँ रिटन टेस्ट के बारे में बात करते हैं। टेस्ट आपका किस प्रकार से होगा। देखिए पहले तो टेस्ट होगा आपका फर्स्ट टेस्ट होगा जो कि आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। इसमें आपका सौ क्वेश्चन आएंगे। मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से सब्जेक्ट से आएंगे, साथ साथ में सिलेबस भी आपके यहाँ पे सबको डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले सौ नंबर का एक क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन पेपर आएगा आपका फर्स्ट पेपर जो कि होगा आपका ऑब्जेक्टिव टाइप। ये यहाँ पर नहीं बताया कि ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा। डुप्लीकेट ओएमआर शीट, हाँ देखिए ओएमआर शीट पर होगा ये सारा, सीधा बता दिया है इन्होंने कि यहाँ पर जो है वो ओएमआर शीट पर जो है वो यूज़ होगा, क्योंकि जो ओएमआर शीट होता है आपका वो उसी पर जो है आपका जो है वो ऑफलाइन टेस्ट यहाँ पर कराया जाएगा। अब देखिए फ्रेंड यहाँ पर जो है फिर सेकेंड सेकेंड फेज़ में क्या होगा। सेकेंड फेज़ में जो लोग फर्स्ट फेज़ को पार करेंगे वो लोग जाएंगे पीएसटी और पीईटी एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो ये आपका जो है लगभग 9 अक्टूबर तक की डेट जो है इसमें तय किया गया है। और देखिए यहाँ पर जो है आपको लिखा हुआ है कि 28 जुलाई को जो है वो यहाँ पर जो है वो जुलाई में ही आपका टेस्ट हो जाने वाला है और जो लोग पास करेंगे उनका फिजिकल जो है वो 9 अक्टूबर को हो जाएगा। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर एक और पड़ाव आपको पार करना होता है, वो है आपका डिस्क्रिप्टिव रिटन टेस्ट, ठीक है, जो कि होगा आपका 14 नवंबर 2019 को। अब इसमें क्या होता है आपको मैं ये भी बता देता हूँ दोस्तों। इसमें आपका जो है एक candidate must qualify descriptive test as well as dictation test during this stage. तो यहाँ पर क्या होता है, आपको एक टेस्ट दिया जाएगा जो कि रिटन टेस्ट होगा। उसमें आपको क्या करना होगा कि कुछ एसे वगैरह वो लोग जो है वो देंगे और उस एसे को आपको जो है वो लिखना होगा। इसका आपको एक पेज दिया जाएगा, वही आपका जो है डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होता है, ठीक है, वो लिखना के लिए होता है। थर्ड फेज में क्या होगा आपका, तो फाइनल मेडिकल होगा आपका। जिन लोग जो लोग दोनों स्टेज को पार करेंगे उनका थर्ड स्टेज में जो है वो क्या होगा, वो मेडिकल होगा, ठीक है। जो लोग मेडिकल में पास करेंगे उनका यहाँ पर फिर मेडिकल बनकर उनका ज्वाइनिंग हो जाएगा। तो बहुत काफ़ी सरल प्रोसेस जैसे कि औरों में होता भी है। अब देखिए फ्रेंड यहाँ पर बात करते हैं आई एच सी के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले फाइनल रिजल्ट किस प्रकार से जारी होगा। फाइनल में आपको बता दिया है सेपरेटली मेरिट बनेगा, दोनों का अलग अलग बनेगा, ठीक है।
आइए फ्रेंड अब बात करते हैं Elligibility कंडीशंस के बारे में। Elligibility आपका क्या हो सकता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका मैट्रिकुलेशन और equivalent for a recognise board और 2 इयर्स इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट यानी आईटीआई का डिप्लोमा हो इन रेडियो एंड टेलीविज़न, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में हो, कंप्यूटर ऑपरेटर में हो, programming assistant, data data preparation, computer software, general electronic और data entry operator from a recognise institute. या तो आप आईटीआई होने चाहिए, ठीक है, और आईटीआई यदि आप नहीं हैं तब आपको जो है वो क्या होना चाहिए, ये भी आपको नीचे मेंशन किया हुआ है। Pass in intermediate in twelfth standard और equivalent with physics, chemistry and PCM, ठीक है, and mathematics from a recognised board और यूनिवर्सिटी और institute as a regular student with aggregate sixty percent marks of PCM subject. देखिए पीसीएम सब्जेक्ट में आपका जो है वो केवल 60% मार्क यहाँ पर आपके होने चाहिए। यदि आपके 60% मार्क्स हैं तो आपको यहाँ पर डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड यहाँ पर वो ओवरऑल फिर 60% की बात नहीं हो रही है, जो काफ़ी लोग कमेंट में लिखते हैं, ये ओवरऑल 50% की बात नहीं होती है। यहाँ पर बात हो रही है केवल आपका जो लोग जो है केवल पीसीएम में, ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स में जो है जिन लोगों के 60% से ऊपर नंबर बैठ रहे हैं, मतलब 300 से जो है तीन सौ अट्ठारह यानी कि 180 नंबर प्लस बैठ रहे हैं उनके तीनों सब्जेक्टों में मिलाकर, वो लोग इसके लिए एलिजिबल है। केवल आपको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। और ऐसा ही friend H H C R M के लिए भी है दिया हुआ है, ठीक है, ये भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। मैं इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर दे दूंगा। एज लिमिट की बात करते हैं दोस्तों, एज लिमिट कितना हुआ है बता देखिए, लिखा हुआ है नॉट बिलो 18 और not over 25 as on 12/6/2019 closing date for general category. General category के लिए आपका जो है वो 18 साल से जो है वो कम नहीं होना चाहिए और 25 साल से ग्रेटर नहीं होना चाहिए, ठीक है, और इससे जो है वो कम नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर बात करते हैं देखिए जनरल ओबीसी कैटेगरी के बारे में। अब ये आपका देखिए ये जो है एज आपका जो है वो 12/6 तक नापा जाएगा, ठीक है, 12/6/2019 तक जो है वो नापा जाएगा, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आपका ओबीसी के लिए आपका इसमें डिफरेंस हो जाता है 3 साल का, एससी के लिए आपका 5 साल का डिफरेंस रहता है। चलिए आगे देखते हैं। यह है आपका अपर एज रिलैक्सेशन। हाँ, एज रिलैक्सेशन तो आपके बारे में पता ही होगा, जैसा कि आपका सब कुछ पहले ही बता दिया होता है, एज रिलैक्सेशन वाला सबको यहाँ पर पता भी होगा, एज में जो कि छूट मिलती है उनको, ठीक है। आप चलिए आगे चलते हैं। हाँ, हाइट के बारे में बात करते हैं फ्रेंड, फिजिकल स्टैंडर्ड आपको लिए क्या क्या होना चाहिए। देखिए मेल कैंडिडेट की बात करें तो 168 सेंटीमीटर जो कि नॉर्मल सी लंबाई होती है वो यहाँ पर जो है वो चाहिए होती है। 168 सेंटीमीटर आपका मेल्स के लिए और एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपका जो है वो फीमेल्स के लिए यहाँ पर चाहिए होता है, ठीक है। वहीं चेस्ट की बात करें तो चेस्ट जो है वो मेल का 80 से चाहिए होता है और जबकि फीमेल का चेस्ट आपका यहाँ पर नापा नहीं जाता है, ठीक है। बात करें फ्रेंड वेट की बात, corresponding to height and age. देखिए ये डिपेंड करता है आपका हाइट और आपकी उम्र पर डिपेंड करेगा, वो लोग तय करेंगे कि आपका जो है वो कम से कम एज के आपका वेट जो है वो कितना होना चाहिए। मैं मेरे अंदाज में यदि एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर उन्होंने लंबाई लेंथ मांगी है, लंबाई है, हाइट मांगी है, और चेस्ट आपका 80 सेंटीमीटर मांगा, तो आपको जो है कम से कम आपका जो वेट है वो 60 से लेकर 65 तक जो है वो होना ही चाहिए, ठीक है। ये आपका जो है वो स्टैंडर्ड वेट कहलाता है। ये आंकड़ा जो है वो फीमेल पर नहीं लागू होता फ्रेंड। फीमेल का आपका जो है वो आ, कोई इसमें जो है वो जो भी बताएंगे उसके ऊपर डिपेंड करेगा, लेकिन आपको केवल मेल का यहाँ पर बता रहा हूँ। अब देखिए फ्रेंड, यहाँ पर जो है कुछ जो लोग पहाड़ी इलाकों से आते हैं, लाइक जो लोग नॉर्थ ईस्ट के इलाकों से आते हैं, उनके लिए आपका एज में कुछ हाइट में जो है आपका वो छूट दी जाती है। चलिए फ्रेंड, और बात करते हैं मेडिकल स्टैंडर्ड की। तो मेडिकल स्टैंडर्ड आपका क्या क्या होना अनिवार्य है, ये आपका देखिए minimum distance visible vision should be six by six and six by nine of the of both eye without correction, ठीक है। करेक्शन का मीन्स होता है यहाँ पर देखिए नो विदाउट वियरिंग ग्लासेस, ठीक है, विदाउट वियरिंग ग्लासेस मतलब यदि कोई चश्मा लगाता है तब आपको जो है वो इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल नहीं है, क्योंकि उन्होंने साफ साफ बोला है विदाउट ग्लासेस, ठीक है, विदाउट वियरिंग ग्लासेस, तो आपको ग्लासेस नहीं लगाना है और आपका सिक्स बाई सिक्स का जो है वो आई होना चाहिए और सिक्स बाई नाइन का जो है वो आपका जो है सेकेंड आई यहाँ पर होना चाहिए। Must pass high grade colour vision, देखिए हाई ग्रेड कलर विजन होता है, एक टेस्ट होता है, वो भी आपको जो है पास करना होगा मेडिकल स्टैंडर्ड में। Must not have no knees, नहीं आप लोग समझते हैं घुटने का मिलान नहीं होना। फ्लीट फैट मतलब जो जिन लोगों का जो पैर है जो नीचे का तलवा होता है वो आपका फ्लैट नहीं होना चाहिए। और वेरिकोस वैन और squinty eyes and they should process C P third by Ishihara, ठीक है, ये आपको यहाँ पर पता होना चाहिए, मतलब जो कि नॉर्मल सा है। Must be sound maintain and bodily health and free from the defect demonstrate likely to interface with the efficient performance of the duties होने चाहिए। यहाँ पर उन्होंने साफ साफ बोला कि आपका जो भी आपका जो बॉडीज़ हैं वो आपका जो है बिल्कुल करेक्टली होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट बात करें आपका E W S economical weaker section के बारे में। देखिए जो कि आपका टेन परसेंट रिजर्वेशन अभी लागू हुआ है जनरल कैटेगरी के बारे में, उसमें इन्होंने क्या लिखा है, टेन परसेंट जनरल कैटेगरी के जो भी आपके रूल्स आप फॉलो करते हैं वो आपको यहाँ पर जो है वो होने भी चाहिए, तभी आपको यहाँ पर आरक्षण का लाभ यहाँ पर मिल सकता है। जबकि आपकी इनकम जो है वो आठ लाख से कम होनी चाहिए। बाकी आपका जो अभी मकान वगैरह है वो चार चार पॉइंट्स यहाँ पर आपके दे रखे हैं और इन सभी चार पॉइंट्स को आप यहाँ पर पढ़ लीजिएगा। आगे बात करते हैं फ्रेंड, यहाँ पर आगे क्या दिया हुआ है, एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर दिया हुआ है और दिया हुआ है आपका अपॉइंटमेंट के समय आपको क्या क्या करना है वो भी दिया हुआ है। फॉर बीएसएफ सर्विंग पर्सनल के लिए जो लोग बीएसएफ में हैं उन लोगों के दिया गया है। हाँ, Syllabus की बात करते हैं दोस्तों। Syllabus में आपका जो है वो देखिए फिजिक्स का आएगा, ठीक है। सबसे पहले फिजिक्स आएगा, चालीस नंबरों का आएगा, ठीक है। मैथमेटिक्स आएगा आपका बीस नंबरों का आएगा, मैथ के बीस नंबरों का आएगा और केमिस्ट्री आपका बीस का आएगा, जबकि इंग्लिश और जीके आपका बीस नंबर का आएगा। कुल मिलाकर जो है वो आपका सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है, सौ क्वेश्चन होंगे। एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा तो दो सौ मार्क्स हो गए, ठीक है। 100 क्वेश्चन के कितने मार्क्स हो गए, 200 मार्क्स हो गए। अब यहाँ पर देखिए इसका जो है वो मेरिट भी बनेगा। अब पीसीएम लेवल में आपको बना दूं, देखिए पीसीएम लेवल जो है, पीसीएम का जो एग्जाम होगा वो किस लेवल का होगा कि देखिए ट्वेल्थ पास, उन्होंने साफ साफ बोला है ट्वेल्थ पास का जो ट्वेल्थ का स्टैंडर्ड होता है उसी लेवल पर आपको जो पीसीएम दिया जाएगा। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स के क्वेश्चन जो है वो आपका ट्वेल्थ लेवल के होंगे और वो भी आपका सीबीएसई बोर्ड के, ठीक है। यानी कि आप यदि एनसीईआरटी की बुक से तैयारी करते हैं तब आपको जो है वो बहुत ही आसानी होने वाली है, ठीक है। एनसीईआरटी की बुक से आप तैयारी करते हैं तो आप यहाँ पर बहुत ही आसानी से इसको क्रैक कर सकते हैं। अब देखिए नेगेटिव मार्किंग के बारे में बता दूं आपको। देखिए प्रत्येक क्वेश्चन पर दो नंबर दिए जाएंगे और प्रत्येक गलत क्वेश्चन पर जो है वो 0.5 नंबर यानी कि वन बाई टू नंबर जो है आपको काट लिया जाएगा, ठीक है। यानी कि इसका मतलब यह हुआ कि ये वन बाई फोर की यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग आपको दिखाई दिए हुए, ठीक है, वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग है। आप देखिए फ्रेंड बात करते हैं आगे नेगेटिव मार्किंग में आपको बताया, Syllabus भी इसमें आपने बता दिया, आपने यहाँ पर देख लिया है। बात करते हैं सेकंड फेज की। सेकंड फेज में जो है आपको किस प्रकार से करना है, देखिए मेल कैंडिडेट के लिए वही आपका जो है 1.6 किलोमीटर की रेस है। 1.6 किलोमीटर की रेस आपका जो है वो 6.5 किलोमीटर मिनट में है, ठीक है। और जबकि महिलाओं के लिए जो है यही आंकड़ा आधा हो जाता है और टाइम यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ जाता है, ठीक है। 800 मीटर की जो है रेस है वो है आपका जो है 4 मिनट में, ठीक है, जो कि बहुत आसानी से पार कर सकती है महिलाएं। आप देखिए लॉन्ग जंप की बात करते हैं। लॉन्ग जंप आपका इसमें जो है वो 3.65 मीटर है, 3.65 मीटर है इन 3 चांस। आपको 3 चांस दिए जाएंगे आपको इसको पार करने के लिए, ठीक है। यदि आप इसमें पार कर सकते हैं तब आप जो है यहाँ पर क्वालिफाई माने जाएंगे, अदरवाइज आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। मेल के लिए हाई जंप की बात करें तो आपका 1.2 मीटर हाई जंप है आपका, ठीक है, 1.2 मीटर। अब बात करते हैं फ्रेंड यहाँ पर फीमेल के बारे में। फीमेल का आपका 800 मीटर रेस है, 9 फीट की जंप है, ठीक है। 9 फीट की जंप आपको 3 चांसों में माननी है, ठीक है। 9 फीट की जंप 3 चांस में। और बात करते हैं 3 फीट की जंप आपको जो है वो भी 3 चांस में माननी है, जो कि आपका हाई जंप होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में बातें हैं। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके पास क्या क्या होने चाहिए एट द अपॉइंटमेंट टाइम, ठीक है। एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, यानी कि टेंथ का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। आईटीआई के ना हुआ तो आईटीआई का आपको होना चाहिए। और आपका एज वेरिफिकेशन यानी कि टेंथ का सर्टिफिकेट लग जाएगा, या फिर आपका आधार कार्ड भी इसमें आपको हो सकता है। ईडब्ल्यूएस यानी कि देखिए यदि आपने 10% आरक्षण के लिए अप्लाई किया है जनरल कैटेगरी से तो आपको इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन का जो है वो आपको इनकम सर्टिफिकेट आपको लगाना पड़ेगा और उसके प्रूफ भी आपको देने पड़ेंगे। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में यदि आप आरक्षण चाहते हैं तो नॉन क्रीमी लेयर का आपको सर्टिफिकेट दिखाना होगा और ओबीसी का आपका जो है वो जाति सर्टिफिकेट भी दिखाना होगा। एससी एसटी की बात करें तो आपको यदि एससी एसटी में आरक्षण चाहिए तो आप जो है वो एससी के जो बच्चे हैं, एससी और एसटी के बच्चे हैं, उनको जो है अपना वो जाति प्रमाण पत्र यहाँ पर लगाना होगा।
Any other document certificate testimonially that the candidate wishes to produce. देखिए मतलब कोई और यदि आपके पास आपका डॉक्यूमेंट है तो वो भी आप जो है यहाँ पर लगा सकते हैं, जिससे कि आपको जो है थोड़ा बहुत नंबर यहाँ पर थोड़े से एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। जैसे कि आपका यहाँ पर एनसीसी का सर्टिफिकेट है, आपके पास स्काउट्स का सर्टिफिकेट है, इस प्रकार से भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं यहाँ पर जो है आखिरकार आगे यहाँ पर जो है वो क्या दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों आपका सेकंड चरण के बाद आपका रिटन टेस्ट होगा, जो कि आपका डिस्क्रिप्टिव होगा। ढाई घंटे का आपका इसमें टाइम दिया जाएगा और ढाई घंटे में आपको जो है इसमें ये आपका जो भी एसे वगैरह दिया जाएगा वो आपको यहाँ पर वो लिखना होगा, ठीक है। उसके बाद आपका डिक्टेशन टेस्ट होगा, जो कि आपका ओरली होगा। ये भी आपको जो है इसमें आपका इफिशियंसी बढ़ जाएगा। देखिए पैराग्राफ आपको रीडिंग के लिए दिया जाएगा, to test proficiency in pronouncing and reading the candidate, मतलब कैंडिडेट की जो रीडिंग क्षमता है उसको यहाँ पर परखा जाएगा। सो फ्रेंड्स ये था आपके लिए बहुत ही अच्छा अपडेट। आपको जो है वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिएगा और लाइक जरूर करिएगा वीडियो फ्रेंड, यही आप लोगों का हमारे लिए सपोर्ट होता है। और इसी प्रकार की नए वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, यही आप लोगों का हमारे लिए सपोर्ट होता है। Thank you very much friend, जय हिंद दोस्तों, आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही।